S.P.C.T. कृष्ण कुमार विश्णोई ने बरावफाद जुलूस वा भरत मिलाप जुलूस को सकुसल संपनी कराने को लेकर बेनिकजनसित इदगाह के ग्राउंड पर मुसलिम समुदाय के लोगों के साथ बैठक की जिसके संबन में S.P.C.T. कृष्ण कुमार विश्णोई ने बताय की जनपत में रविवार को भरत मिलाप वा बरावफाद का जुलूस निकलेगा जिसमें 127 जुलूस बरावफाद का निकलेगा तथा बरत मिलाप का भी जुलूस साथ में निकलेगा जुलूसों को साकुसल संपन्य कराने के लिए यिद्गा में बैठक की गई है जिसमें सभी जुलूस निकालने वाले आयजक शामिल हुए उन्होंने बताय कि यहां निर्णा लिया गया है कि सभी जुलूस के साथ एक नोडल अधिकारी साथ में रहेगा सभी प्रमुक चौराहे पर ट्रैफिक पुलिस वाब SSB जवानों की जुटी लगाए गई है जिसमें जुलूस सांती पूर्वक निकल सके इसके साथ ही बरावफात से निकलने वाले जुलूस के समय में भी परिवर्तन किया गया है कि वाब भरत मिलाप के निकलने वाले जुलूस से पहले अपना जुलूस समाप्त कर लेंगे जिससे कि किसी भी समुदाय को किसी तरह की असुवधा ना हो और दोनों लोगों का जुलूस सकुसल संपनी हो सके इस ओसर पर एडियम सिटी विनित कुमार सिंग, सिटी मजिस्ट्रेड अंजिनी कुमार सिंग, राजगार थाना प्रभाली संजे कुमार मिश्टा, कोतवाली थाना प्रभाली अजय कुमार मौर्यतिवारी पूर थाना प्रभाली महेंडर कुमार मिश्टा, उपने रेक्ष वेक्टी आपसे बात भी करेका वो जिया होगा पल्लियों कितने लोगों से अभी तक बात हुई किसी कुस्टेबल के बादाने से अभास फूला आया या आपके बास फिसका मतलब ठाने से संपर्ट किया जा रहा है और वो आपका इस जुलुस के लिए नोडल परसन है नोडल मतलब आपकी कोई भी परिशान ही आप उसको बताईए उसका काम है वो तोरंट महुंचेगा और वो आपको जो भी साहिता प्रदान करने करेगा उसके अलावा रूट में जहां जहां से आपका जुलुस निकलेगा वहाँ पर प्रकास की वेवस्ता नगर निगम के द्वारा की जाएगी उनको अभी बता दिया जा रहा है और शुरक्षा की वेवस्ता यह पुलीस का जिम्मा है और उसमे एतरिक्ट फोर्स भी लगाया जाएगा ताकि आप लोगा जुलुस सांधी कुरुग निकले लेकिन यह एक आयोजग का ही मुख्य जम्मारी है कि जुलुस में किस प्रकार की लोग आते हैं अगर आपको लगता है कि इस प्रकार के लोग आया हैं जुलुस में जो लोग आप महीं चाहते हैं और आप उनको निकालने में असमर्थ हैं तो आप तुरंद पुलिस को बताई हैं ऐसा नहीं हो कि बाद में उसी चीज पर लेकि जुलुस में लड़ाई हो या कोई ऐसा मसला हो और बाद में पुलिस वाले पूछे भई अब आपको पता था आप आयो जग हैं आप मुख्य हैं उसके होई हैं तो क्यों नहीं आपने बताया ठीक है इस तरह की घटना पीछे एक दो दिन में और भी दूसरे त्यार भी हुए है जिसमें पहले चोटी मोटी लड़ाई हुई लेकिन उनके दोरा नहीं बताया है नहीं बताने के बाद में वो घटना बड़ा रूप ले लेती है दूसरे कहीं और के लड़के आते हैं वो घुलस के अंदर मिलते हैं और समश्या पैदा होती है इसलिए आप जिनको बुलाते हैं जुलस में उसको आपको जानकारे रहने चीए और उसके बाद में जो साथ में नड़ल ले दिगा रही है वो घुलस के साथ साथ चलेगा तो अब उसको भी बताते रही है कोई शमश्या होतों भी तुरंट बता है उनको हम सेंसिटाइज करेंगे जो भी पुलीस के बल है ताकि वो तुरंट समय रहते जिस प्रकार की साथा की जोलते हो कर पाएंगे इसले 5-5 मेने में एक छोटे से भी इंसिडेंट की ना मुसलिम पक्स की तरफ से ना हिंदू पक्स की तरफ से कहीं ऐसा कमिनल का इस सहर में इतनी शांतीज और अमन इस सहर में बहुत ही अच्छा फील होता है करता हूं कि आप इसी तरीके से जारी रखेंगे आप अपने नोडल लदिकारी का नाम जरूर नोट कर लेना और उसके बाद भी कोई समश्या हो नहीं निप्टा पा रहा है तो आप जरूर है स आने का टाइम तो आप पहले हाजाएंगे ने आप निकले वापस जाने का जिनका वापस जाने का उस रास्ते वाल हो जाएंगे सब लोग अपना ग्यारा वजे तक वो पार करना है आप लोगों को राम जान की वेले आप अपने समय से निकाली है तो जाने की तो जलूस जाएंगे जाएंगे, उनकी टाइम कोई मतलब नहीं है, जो 10 जलूस आने हैं, वो तिवारी पूर थाना की 10-12 जलूस है, अपको तो आईशेज के 2-3 जलूस हैं, वो आएंगे, उसी बहर जिसे आपने कहा, उसी बात पर मुझे रेंगे, जब दो घंटा पेछे हो जाएंगे, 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 आप लोग भी उसी तरह से बढ़ते रहेंगे, ठीक है, धन्यवास सब लोगो इस मीटिंग में आने के लिए, अब आज मीटिंग है समार्थ की जाती है, यह हम लोग नव तारिफ को मेंते हैं, जलूस में 12 जलूस का जलूस नव तारिफ को निकलना है, उसी तिन रात में एक भरत मिलाब का भी जलूस होगा, उसको देखते हुए दोनों के जलूस में समय को प्रबंधन के लिए आज ये मीटिंग उलाई गई थी, यह सामती से सब लोग तयार हुए हैं, बरत मिलाब का जलूस निकलने से पहले यह लोग अपना जलूस निकाल लेंगे, जिससे कि इस सब्सक्राइब को प्रबंधन के लिए हैं, बरत मिलाब का भी जलूस निकलने सब्सक्राइब का जलूस निकलने से लिए आज इदगा बेनिगज में बेठक की गई है, बेठक में सबी मुतवलियों दारा पाटिसिपेट किया गया एवं मुतवली एक्षन कमिटी के जो अध्यक्स हैं वो भी यहां पे हैं इस बेठक में यह नेने लिया गया कि सभी जुलुसों के साथ में एक नोड़ा लदिगारी रहेगा एवं मैतोपॉर्ण चुरहाओं पर ट्राफिक एवं गौरकपुर पुलीस की डूटिया एवं एससबी को भी तेनाद किया गया है ताकि सुरक्सा चाक्चो बंद रहे और सभी लोग अपना सांतिपुर्ण दिलुस को निकाल पाएं थैंक्यू